चलिए बनाते हैं बहुत ही tasty juicy yummy chicken curry की रेसिपी। ये रेसिपी खास करके उन बच्चों के लिए है जो घर से बाहर रह के पढ़ाई करते हैं और घर का chicken मटन मिस करते हैं। बहुत ही कम समय में और बहुत ही टेस्टी यमी chicken curry की रेसिपी बन के तैयार होता है। तो खास करके ये रेसिपी Bachelor's के लिए है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो chicken curry की इस रेसिपी को हम कुकर में बनाएँगे। चूल्हे पे हमने कुकर को चढ़ा दिया है और इसमें सरसों का तेल डाला है। तो तेल आप कोई भी ले सकते हैं। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। तो देखिए सरसों का तेल जो है वो गर्म हो चुका है। तो अब इसमें हमने लगभग आधा छोटे चम्मच जीरा को डाला है और थोड़ा सा गरम मसाला डाला है। यहीं पे एक कुछ लहसुन की कलियाँ है, इसे भी डाल देंगे और यहाँ पे सूखी लाल मिर्च डालेंगे। तो लाल मिर्च अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं और एक दो तेज पत्ता है, इन सबको अच्छे से तेल में चटकने देंगे। तो सारे खड़े मसाले जो है तेल में बढ़िया से चटक चुके हैं। इनका कलर देखिए एकदम चेंज हो गया है, लाल हो गया है। तो अब यहीं पे हम प्याज को डाल देंगे और इसे अच्छे से इनके साथ मिक्स करेंगे, चलाएँगे। तो प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, बस थोड़ी देर के लिए इन मसालों के साथ हमें भून लेना है प्याज को, हल्का सा गुलाबी कर लेना है। देखिए तो प्याज को हमें इतना ही भूनना है, ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, बस इतना ही हमें प्याज को हल्का सा सॉफ्ट कर लेना था। तो अब ये प्याज जो है हल्का सा सॉफ्ट हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। तो नमक या जो मसाले हैं वो सारे यहीं पे डालेंगे। और यहाँ पे हमने आधी छोटी चम्मच हल्दी डाला है, एक चम्मच धनिया जीरा का पाउडर डाला है और एक चम्मच एक कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है। अगर आपको तीखा वाला पसंद है तो भी यहाँ पे डाल सकते हैं। और ये आधा चम्मच Chicken masala है, एक चम्मच ये अदरक लहसुन का पेस्ट है। सबको बढ़िया से हम मिक्स करेंगे, मिलाएंगे प्याज के साथ। तो जितने मसाले हमने इसमें डाले हैं सारे सूखे हुए पाउडर थे, सूखे मसाले थे। तो मसाले को हमने अच्छे से प्याज में मिला लिया है। तो अब यहाँ पे क्या करेंगे, थोड़ा सा पानी डालेंगे, इससे मसाले जलेंगे नहीं। तो पानी हमने एक कप डाला है। तो सारे रेसिपी में यहाँ बस इतना ही पानी हमें डालना है, आगे कुछ नहीं डलेगा। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए सब कुछ बढ़िया से मिल गया है। अब क्या करेंगे, ढक्कन लगा के हम दो सीटी आने देंगे। बिल्कुल झटपट वाली रेसिपी है, वीडियो को पूरा देखिएगा, एकदम टाइम नहीं लगने वाला है। तो दो सीटी लगने देंगे। तो पूरे दो सीटी लग चुके हैं और कुकर का गैस जो है वो भी रिलीज हो गया है। चलिए देखते हैं। और ये लीजिए मसाले जो है देखिए कितना बढ़िया दिख रहे हैं, तेल भी सेपरेट हो गया है, मसाले भी भून गए हैं। देखिए हल्का सा ये लगने लगा है नीचे से, लेकिन जला नहीं है। तो अच्छे से इसे मिक्स करेंगे, चलाएंगे मसाले को। आँच को हमने बंद कर दिया था गैस निकलने के लिए।
जो कुकर का गैस जो था उसे निकालने के लिए आँच को बंद कर दिया था। तो अभी आँच को हमने जला दिया है फिर दोबारा से। और देखिए सब कुछ बढ़िया से गल चुका है। तो हमें इसे मिलाना नहीं है, बस ये chicken, देखिए यहाँ पे हमने एक किलो chicken लिया है और इसे अच्छे से साफ़ कर लिया है। तो chicken के साथ जो खड़े थोड़े बहुत मसाले हैं वो मिल जाएँगे। तो सारे chicken को हम मसाले में डाल देंगे। chicken को मसाले में डाल दिया है। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, बढ़िया से चलाते हुए मिक्स करेंगे। देखिए chicken जो है एकदम मसाले में बढ़िया से लटपट हो जाए उस तरह से मिला लेंगे। ये देखिए एकदम बढ़िया से मसाला और chicken जो है आपस में मिल चुका है, आप देख सकते हैं। तो अब क्या करेंगे, यहाँ पे हमें सीटी नहीं लगाना है। अभी क्या करेंगे, हम इसमें ऐसे ही ऊपर से ढक्कन रख के और तेज़ आंच पर इसे सात से आठ मिनट के लिए पकाएंगे। तो पूरे आठ मिनट हो चुके हैं, चलिए इसे देखते हैं। और ये देखिए एकदम बढ़िया से chicken जो है पक रहा है। तो इसे अच्छे से चला लेंगे। देखिए तो इसे बढ़िया से चलाने के बाद हम क्या करेंगे, ढक्कन लगा के बस अब आंच को हम लो कर देंगे और लो आंच पे इसे पाँच मिनट और पकाएंगे। तो देखिए लो आंच पे हमने chicken को पाँच मिनट और पकाया था और देखिए उतना में ही chicken ने पानी रिलीज कर दिया है, आप देख सकते हैं। तो इसे बढ़िया से चला लेंगे। देखिए chicken ने जो पानी रिलीज किया है यही काफ़ी है इसे पकाने के लिए, अलग से हम इसमें कोई पानी नहीं डालेंगे। तो अब क्या करेंगे, आंच को हम मीडियम लो कर देंगे और ढक्कन लगा के हम दो सीटी आने देंगे। तो आप chicken के साइज़ के हिसाब से एक, दो या तीन सीटी लगा सकते हैं, कितने में chicken गल जा रहा है उस हिसाब से। हमने इसमें दो ही सीटी लगाया था और उतने में ही chicken बढ़िया से गल गया था। तो सीटी जो है लग चुका है और इससे गैस भी रिलीज हो गया। चलिए देखते हैं। और ये देखिए कितना बढ़िया टेस्टी और कितना शानदार दिख दिख रहा है chicken curry. और देखिए तेल भी सेपरेट हो गया है। तो आँच को हम फिर से जला देंगे। और देखिए क्या बढ़िया chicken curry दिख रहा है, आप देख सकते हैं। एकदम इसका कलर जो है चेंज हो गया है, तेल सेपरेट हो गया है, chicken भी गल गया है। देखिए एकदम जूसी टेस्टी chicken curry का रेसिपी जो है बन के तैयार हुआ है। टेस्ट में भी कोई फ़र्क नहीं है। अगर आपको पसंद हो तो यहाँ पे थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर डाल सकते हैं। एकदम chicken curry की रेसिपी जो है झटपट वाली बन के तैयार है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। बहुत ही कम टाइम में बहुत ही tasty juicy yummy chicken curry की ये रेसिपी बन के तैयार हुआ है। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसे लगा। धन्यवाद।